नमस्कार दोस्तों प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् means में भी मदद करेगा तो आप लोग जो लोग भी prepare कर रहे हैं वो इन lectures को काफी seriously और काफी attention के साथ देखे है उसके अलाबा अगर और कोई ऐसा viewer है जो MPK किसी और government exam के लिए prepare कर रहा है तो वो भी इन lectures को देखकर लाब उठा सकता है तो please आप इन lectures को दियान से देखना उसके अलाबा दोस्तों अगर अभी भी किसी aspirant को private lectures देखने में कोई problem आ रही है कोई access करने में कोई issue आ रहा है तो वो हमें contact कर सकते हैं कि दीचे दिये हुए given contact numbers पर दोस्तों यहां से आप मेरे बारे में जान सकते हैं मेरा नाम है आलू गुपता मैंने यह मैंने डूपाल से graduation किया है और मैं दू बार UPSC means का exam भी लिख चुका हूँ तो दोस्तों बस मेरी यही कोशिश है कि जो मेरी learning experience हुआ है जो मैंने knowledge gain किये वो आपके साथ share की जाए और आपको भी इसके ज्यादा से ज्यादा लाब पहुचाया जा सके हूँ दोस्तों इस slide पर आप देख रहे है MPPSC Prelims GS1 का syllabus बैसे तो already आप लोग इस से अफगत हूँगे पर जिनको नहीं पता जो first time exam देने वाले हैं तो please आप इस syllabus को धंग से देखिए so that आपको भी एक fair idea लग सके that what you need to study in order to clear the Prelims exam दोस्तों आज का लेक्टर श्रू करने से पहले I just want to say thank you to every one of you जिन्होंने इस चैनल और इस इनिशेटिफ को सपोर्ट किया है so thank you very much उसके अलाबा दोस्तों ये जो आपका Straight Zero channel है इसने एक website भी बनाई है features है या streamlining है data की वो अभी करना बाकी है तो बैसे आप जाके वहाँ पर visit कर सकते हो लेकिन अगर अगर पहाँ पर थोड़ा बहुत है ही पर कोई glitch आए तो please परिशान होने की ज़रुवत नहीं है इसको लोग अभी बहुत जलसे रेक्टिफाय कर देंगे सारा study material एक ही जगह पर आपको access हो सकेगा और सारे वीडियो बगेरा भी सब एक ही जगह आप access कर सकेगे इसके अलावा भी अगर आपको फिर भी कोई issue आता है तो आप directly हमें contact कर सकते हैं इस given email id पर So now having said that let's start today's lecture तो दोस्तों जैसा कि मैंने ये बताया कि इस series में हम लोग बात कर रहे हैं MPK divisions के बारे में तो हम एक एक करके सारे MPK divisions देख रहे हैं और फिर उन division में आने वाले सारे district को हम लोग कवर कर रहे हैं और उस district से जो भी related important fact या figures हैं उनको मियाद करने की कोशिश कर रहे हैं with the help of map, mind maps and with the help of pictures तो जो भी आज हम लोग ख़वर करना है that is Gualier district तो आज हम लोग Gualier के उपर बात कर रहे हैं sorry Gualier division के उपर बात कर रहे हैं तो सबसे पहले तो Gualier division के बारे में ही बात कर लेते हैं जो आपका Gualier division है इसका headquarter है Gualier city उसके अलाबाग Gualier और जो चंबल division है ये दोनों एक साथ आते हैं आपके Gualier division में अगर आप physical features की बात करें मंदप्रदेश की तो उसमें एक मैंने Gualier region आपको geography के lectures में बताया था तो इस Gualier region में दोनों division आते हैं आपका एक chamber division आता है जो अलड़ी कबर किया जा चुका है और दूसरा Gualier division आता है यहाँ पर मुख्यता तो agriculture ही होता है उसके अलावा यहाँ पर 5 district है जिन में से Gualier और शिप्पुरी कबर हो चुकी है आज अचोगनगर, दतिया और कुना को हम कबर करेंगे तो इनकी location आप देख सकते हो यह northeast region में आता है Malwa Plateau के, Malwa Plateau last lecture में मैं आपको दिखा चुका हूँ यह पूरा portion आता है आपका Malwa Plateau तो इसके northeast region में, यह होगी आपका उपर की तरफ north और यह होगी है east तो northeast region में आता है यह ठीक है और इसका area जो है वो है 6484 which is not important from exam point of view but still 6484 square kilometer population is also as you can see over here it is not important from exam point of view but still knowledge point of view से पढ़ सकते हो गुना में ऐसा देखा जाए तो गुना में agriculture भी होता है और industrial development भी काफी हथ तक है तो इन दोनों का perfect balance देखने को मिलता है किस तरीके से agriculture और industries को एक साथ लेके चला जा सकता है यहाँ पे जो farmers है वो especially rice, sunflower, wheat, sugar cane, oil seeds और mage को produce करते हैं ठीक है तो यह यहाँ की crops हो गए जो आपने means के exam papers को देखा होगा पहले वाले past years के तो उसमें क्या होता है उसमें यहीर तो पूछते हैं कि इस particular region में कौन से crops होते हैं यह particular crop किस किस जगह पे होती है तो इस type के questions के लिए तयार रही है और यहाँ से याद करते रही है उसके अलाबा अगर हम इंडस्ट्रियली बात करें तो यहाँ पे जैसे की national fertilizers limited है उसके अलाबा गेल जो एक PSU है उसका भी यहाँ पे इंडस्ट्री है उसके अलाबा दीपक इस्पिनर्स भी है ठीक है तो यह इंडस्ट्री के नाम दिये हुआ है अगर टूरिस्ट डेस्टिनेशन की बात की जाए तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है विश्भू जी टेंपल बजरंगड एंड फोर्टो भदूरा ठीक है फोर्टो भदूरा प्लीज पार्ड़न माय प्रनेंसियेशन हो सकता है लोकल लेंगेज में इन सब को कुछ और बूला जाता हो लेकिन मैं इस इस हाँ आइम प्रणांसिंट तो विश्भू जी टेंपल है यहाँ पे ब फिल्फर्म का है गौालियर उनाइटेड नेशनल आरमी तो यह बहुत इंपॉर्टेंट फेक्ट है प्लीज दूर्मेंबर एड उसके अलावा यह जो गुनाह इबाला एरिया है यह पहले अब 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 आपको पता होगा कि क्या केते हैं सोला जन महाजन पदास हुआ करते ठीक है तो जो अबंती वाला एरिया है वो गुनाह में ही पड़ता है आपका इसमें गुनाह में और यह बोला जाए गुनाह को किसने फाउंड किया था तो चंद प्रद्योता महासिना जो प्रद्योता डाइनस्टी आई थी प्रद्योता डाइनस्टी मैंने आपको इस्ट अगर हम ब्लॉक के तैसिल की बात करें तो इन आल यहां पे साथ तैसिल आपको देखने को मिलती है एक है आपकी गुना इटसल गुना एक तैसिल भी है बामौर फिर है रगुगड अरुन चछोगुरा कुम्भराज एंड मक्सूदन गड़ मक्सूदन गड़ ठीक है उसके अलावा पर इसके मैप को देखे तो मैप से आपको आइडिया लगेगा ऊपर यह शिप्पुरी नीचे बिदीशा यहां पर राजगर यहां देखिए भुपाल को टच कर रहा है आपका गुना उसके अलावा यहां पर यह राजस्तान को पेपर में पूछा जा सकता है कौनसा इस टेट है जो राजस्तन के साथ बांडरी शेयर करता है तो यहाद रखना है तैस गुना जै यह है मक्सूद अंगर यह है चचुरा एंड यह है कुंभ राज ठीक है तो यह साथ तैसील है आपकी है नहां हविंग सेट उमीद करता हूं यह याद हो गया हुआ गुना का फुल्फोम आपको याद हो गया हुआ गुवालियर उनाइट नेशनल आर्मी जो की अवंती का क जा है उनके तवारा इसको फांड किया गया था आगे चलते हैं यहां पर कुछ और डिटेल नी हुई है गुना आपका जो गुना डिस्टिक्ट है उसके बारे में और यह जो डिटेल है वो गुना की वेबसाइट से ली गई है तो चलिए इसके बारे में भी थोड़ा से द अब क्या है जो लोगसोबा की इस तरीके से डिवाइड होती है कि कुछ पॉर्षन राजगड में चला जाता हुगा तो यह जो थोड़ा का गुना का रीजन होगा वो इसमें राजगड में चला जाता है तो वह वाला पॉर्षन हो गया तो तो यहां पर एंपी होते हैं यहां पर अगर हम बात करें कौन कौन सी भाषा हैं बोली जाती है तो मुख्यता यहां पर हिंदी बोली जाती है और इंगलिश बोली जाती है तो याद रखो हिंदी और इंगलिश नदियों की अगर हम लोग बात करें तो पारबती सिंध कूनो एं गोड़ा गोड़ा पच ठीक है तो ये चार नदियों के नाम है अगर इसके latitude और longitude की बात कर ली जाए तो इसका जो latitude है वो है 24.6 north 24.6 north अगर longitude की बात करें तो 77.2 east 77.2 east gaze का आपका longitude हो गया 24.6 north and 77.2 east longitude travel destination की बात करें तो बजरंग जो बजरंगड फोर्ट है वो हो गया है यहाँ पर बीश भूजा देवी का टेंपल ठीक है बीश भूजा देवी का टेंपल हनमान टेकरी जैन गड़ उसके अलाबा क्राइस्ट दा किंग चर्च पंच्मुकी हनमान आश्रम यह सारे यहां पर important travel destination है college या university की बात करें तो कोई इतना important नहीं है जिस पर ध्यान दिया जाए अब ध्यान देते हैं इसके थोड़े map के उपर जो इसका map है उसको देखते है अधन से तो देखें map में क्या-क्या details हमें देखने को मिलती है यह देखें यह जा रही है पार्वती नदी जो मैंने आपको भी पार्वती नदी बताई थी उसके अलावा यह भी पार्वती है यहां पर यह हो गई आपकी सिंध नदी ठीक है सिंध नदी आपको दिख रही है यह नहीं आपकी सिंध नदी तो नदियां यहां पर दो जाए तो इस्टेट हाइवे 25, यह देखो 25, यह है 21, और यह स्टेट हाइवे 20, इस्टेट हाइवे 23, ठीक है, तो यह स्टेट हाइवे 14 भी यहां से जा रहा है, बॉर्डर की बात की जाए तो देखिए, राजगर, गुपाल, विधीशा, अशोक नगर, शिप्पुरी और य यहां दिना है, रेस्ट अब्रेटिंग इस स्टेट आउट, तो प्लीज यहां दखना, पारवती नदी, यह आपका अगर हम इस नेशनल हाइवे की बात करें तो 46, और यहां पे आपकी सिम नदी, इस देट क्लियर, आगे चलते हैं, अब हम यहां पे गुना से जो रिलेट ुष्या जी का मिला लगता है, आपके इसका, तेजा जी का मिला, संथ तेजा जी का मिला लगता है, वो कहां पे लगता है, उसके अलावा जो बजरंगड फोट है, वो फिरमस किस लिए है, हिंदू और जenne के जो श्रदालू आते है, बर्शेपर्स आते हूं उनके लिए, तो बजरंग गड़ जो फोट है वो फिमस है हिंदू और जैनके वर्षिपर्स के लिए उसके अलावा 18 सेंचुरी में जो गुना था वो गुना पार्ट था राधोगड राधोगड रियासत का यह कोई प्रिंसली कोई स्टेट या रिजन रहा होगा राधोगड तो उसका पार्ट था गुना ठीक है तो गुना किसका पार्ट था राधोगड रियासत का उसके रावा इंचिन टाइम में गुना जो है वो अवन्ती स्टेट का पार्ट था सोला महाजनपदास में से एक महाजनपदा आया वंती अवंती का पार्ट था गुना प्लीज डू मेंबर पॉलिटी का अगर फेक्ट्री बात की जाए तो 1948 में सेंट्रल रीजन में से कार्बाउट किया गया था गुना डिस्ट्रिक्ट को ठीक है तो 1948 में जो सेंट्रल लीजन बनाया गया था उसका जो सोलवा डिस्ट्रिक्ट था वो क्या था आपका गुना डिस्ट्रिक्ट अब एकॉनमी के एफेक्ट की बात की जाए तो यहां पर देखे नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड है वो कहां पर विजयपुर में जो आपका इंडस्ट्रिय वो कहां पर विजयपुर में अगयन उसके लावा हजारी विजयपुर एंचग्दीशपुर पाइपलाइन पास उरी है यहां से कहां से उसके लावा साइंस के फ्रेक्टी बात की जाए तो जियो सेटिलाइट का कम्यूनिकेशन रिसर्स सेंटर ह उसके लावा गुना का पुराना नाम वालियर उनिटेड नेशनल आर्मी जो कि इसे धवन्ती हिंडम का पार्ट था और इसे चंद प्रद्योता महसिना ने डिस्क्रवर किया था इस नेट किलियर तो यह सारे इंपोर्टेंट एक बार रियास डिवाइस करवा देता हूं त अब आगी चलते हैं तो जो भी अभी मैंने आपको मैंड मैं पर बताया वही सारी चीजे पिक्चर और लिस्ट व्यू की मदद से हमें याद करने की कोशिश करेंगे तेजा जी का मिला यह रहा तेजा जी का मिला गेल के बारे में मैंने आपको बता है तो यह रहा गेल का ल जियो सेटलाइन कम्यूनिकेशन रिसर सेंटर कहां पर विजयपूर गुना अजारी विजयपूर जग्दीशपूर पाइपलाइन यहीं से पास हो रही है गुना पहले अवंती स्टेट का पार्ट था और 28 सेंश्री में गुना रदोगड लियासत का पार्ट उसके रावाद 1948 में जब सेंटरल लीजन बनाया गया था तो तो 16 में एक डिस्ट्रिक्ट जो थी वो थी गुना डिस्ट्रिक। कुम्राज जो है गुना में एक फिमस गलामंदी का नाव में है उसके लावा बजरंगड जो फोट है वो हिंदू और जैन श्रदालियों की के लिए जान जाता तो रदोगण लियासत और अबंती स्टेट प्लीज डूर्मेंबर इस तू नेम्स उसके लाबा बजरंगड का जो फोट है वो कुछ इस तरीकी का दिखता है तो प्लीज इसको याद रखना उसके लाबा कुम्राज मार्केट में ने भी आपको बताई जो कि एक फेमस गल्ला मुल्सिपैलेटी काउंसल भी है अशोग नगर डिस्टिक्ट के अंदर तो अशोग नगर एक डिस्टिक्ट हो गया उस डिस्टिक्ट के अंदर एक सिती है अशोग नगर उसके लाबा एक मुल्सिपैलेटी भी है मुल्सिपैलेटी के लो यह नहीं एक ब्लॉक है एक तरीक तो पहले गुना का पाट था अशुक नगर उसके बाद जो अशुक नगर है ये इस्पेशली जाना जाता है अपनी अनाज मंडी के लिए इंगलेश में जिसको बोलते है ग्रेन मार्केट अनाज मंडी ठीक है अनाज मंडी के लिए जाना जाता था उसके अलावा जो यहां प कहाँ पर ऊआए जाता है कहाँ प्रेडि test होता है तो याद रखना अश्यों नाम कि ठीक है उसके लावा अश्यों नाम पहले नाम प्रिचार कि अногEM क्डिक कर देख तक रखना पुछ जैसे की इस यह तो बनाता इक तो ज hail जैसे ही पहले अशुक नगर का पाट था तो 15 गस 2003 में अशुक नगर को अलग करके अलग से डिस्ट्रिक्ट बना दिया गया अगर ब्लॉक से तहसील की बात करें तो इन आल यहां पर किती पांच तहसील से जिनके नाम क्या है मुगावली अशुक नगर इशागर, चंदेरी और सधूरा ठीक है शथूरा तो क्या के नाम है मुगावली अशुक नगर इशागर, चंदेरी और सधूरा यहां पर यह रहा इसका मैप तो अब दीखे, यहां पर यह रहा आपका अशुक नगर है इसके बौर्डर किसे टचुरा है उत्तर प्रिदेश तो पूछा जा सकता है पेपर में या रखना नीचे यहां पर यह सागर, विदीशा, यहां पर गुनाव और उपर शिप्पुरी है यहां पर यह रहा आपका इसागर, चंदेरी और यहां आपका सदोरा, अशोकनगर, मुंगाउली अब हम बात करते हैं, अशोकनगर से कुछ related facts की, जो कि मैंने उसी की website से लिए, तो क्या है यह यह फेक्ट, तो headquarter अशोकनगर है, population growth, sex ratio, literacy area, densities are not important, तैसील आपको मैं बता चुका हूँ, लोगसवा consistency, यानि जो गुनाव का MP होता है, भही अशोकनगर को भी देखता है, उसके लावा MLA की seats की बात की जाए, तो 3 MLA की seats है, यहाँ पर एक अशोकनगर, जो कि एक SC के लिए reserve consistency है, फिरेचंदेरी और मुगाउली, उसके अरवा अगर languages की बात की जाए, तो यहाँ पर बंदेल खंडी और खाडी बोली जाती है, खडी, ठीक है, तो पैसे इसको अगर पू लादी, clear है, अगर हम यहाँ पर latitude और longitude की बात करते हैं, तो latitude है आपका 24.5 North, 24.5 North, और अगर हम longitude की बात करते हैं, तो which is 77.7 East, 77.7 East, और 24.5 North, यह latitude और longitude हो गया है, अगर travel destination की बात करें, तो चंदेरी का किला है, यहाँ पर, कौशक महल है, आनन्दपुर साहिब गुरु गुरुद्वारा है, फिर है चंडाल मठ, आदीनाथ जेन टेमपल, शांतीनाथ जेन टेमपल, चंदेरी, चंदरप्रभु जेन टेमपल, ठीक है, तो बहुत सारे जेन टेमपल है, तो इससे हमें एक तरीके से conclude कर सकते हैं, आशूक नगर एक तरीके से जेन इस्थान है, च अपना ध्यान आपरशित करते हैं किसकी तरफ, किसके मैप की तरफ, तो ये रहा आपका अशूक नगर, ये देखे, ये रही आपके उपर सिंध नदी, ये रहा आपका और नदी, ये जो राजगार इंजर वायर है, जो कि यूपी में है, लेकिन ये एमपी का भी कुछ पा इस्टेट हाईवे 10, इस्टेट हाईवे 20, तो 19, 20 and 10, तो ये तीन आपके इस्टेट हाईवे और नेशनल हाईवे कोई दिखाया नहीं गया है, बाकि और कोई इंपोर्टेंट प्लेस यहाँ पर आपको देखने को ऐसाच नहीं मिलती है, तो तो इस इस ती ओनली तिंग व सबसे पहले इस्ट्रीक एफेक्ट, तो चंदेरी पोट अपने आप में बहुत इंपोर्टेंट है, पेपर में पूछा जा सकता है, चंदेरी का किला कहां पर है, तो अशोपनगर में है, 24 जेन, तीर थांकर, देकि जेन रिलीजिन में, जेन रिलीजिन भगवान को रही मान इसमें क्या होते हैं, जो बहुत बड़े संत होते हैं, जो एकदम जिनको सब ग्यान हो जाता है, जिनको absolute knowledge हो जाती है, उनको बोला जाता है, तीर थांकर, अगर इसको convert or simple language में समझा जाया है, तो एक परीके से saints, या फिर क्या केते है, पुजारी, गुरु जी, तो ऐसे जो दो और question पूछे जाते हैं, सबसे पहले तीर थांकर का नाम क्या है, फर्ष्ट तीर थांकर का नाम क्या है, और 23rd तीर थांकर का नाम क्या है, यह दोनों की जवाब आप मुझे comment section में देना, मैं बहाँ पे आपके यह answers को check करूँगा, तो 24 जन तीर थांकर जो है, मनलब 24 के 24 तीर थांकर की मूर्थी है, तरी काल मंदर में, तो पेपर में पूछा जा सकता है, ऐसा कौन सा मंदर है, जहां पर पूरे 24 तीर थांकर की मूर्थी है, तरी काल टेंपल इन अशोक नगर, उसके लावा चंदेरी बादल, चंदेरी बादल पलेस और कोशाक पलेस, बोट अ ऐन जी जैन एडिया नहुंड अपे यह भी आपका अशुकनघर में फिर क्राये करीडा माता मंदिरा कई है काफी famous है लव और खुश के जनम के लिए लव और खुश कंद बहुत मार्म और वकुश तुन गूपर जनम हुया था कि इसीद यह पहुत famous है यहां पर एक मिला भी लगता है हर साल रंग पंचमी के दिन किस दिन रंग पंचमी के दिन यहां पर एक मिला लगाया जाता है और यहां पर राई डांस परफॉर्म किया जाता है कि कौनसा डांस राई डांस आपको यह मैंने कल्चर में पढ़ाया है अगर आपको नहीं पता तो आप बहाँ पर देगे, ये राई डांस या पर परफॉर्म होता है, और जो बेदिनी एक तरीके से गुमेंस होती है, वो इसको परफॉर्म करती है, ठीक है, उसके अलाबा आनंधपुर आश्रा में, अशोक नगर डिस्ट्रिक्ट में, अशोक नगर का जो नाम है, वो फे मौलदम दूसरा कोच डैमको दोनों की दोनों पार्बती नदी के उपर बने हुए है, एक बार रिवाइस करवा देता हूँ चंदेरी का फोट तरीकाल मंदिर जहां पे 24 तीर थांकर की बूर्थी है चंदेरी बादल पेलेस और कूशाक पेलेस सायोग संप्रदाय चंडाल मट तुमान जी जेनेरिया करीला माता का मंदिर जो की फेमस है लव और कुश के जनम के लिए उसके लाबा आनंदपुर आश्रम अशोक नगर का नाम क्यों पढ़ा गया चंदेरी की सारियां फेमस है 2003 में इसको गुना डिस्टिक्ट से अलग करके बनाया गया था अब यही सारी डिटल को हम लिस्ट व्यू में देखेंगे और वित्ती help of pictures याद कने की गुशिश करेंगे चंदेरी फोर्ट यह रहाब का चंदेरी अपनी सारियों के लिए फेमस है ओपन जेल है मुंगावली में मुंगावली एक तैसील का नाम था तो उस मुंगावली जगावली जगावली पे क्या है ओपन जेल है MP का क्या है ओपन जेल चलिए यह बताईए MP में कितने ओपन जेल है यह आपका आज का तीसरा question उसके अलाबा अनंद पुर आश्रम जो है वो अशूग नगर डिस्ट्रिक्ट में ही है और कोच टैम तोनों के दोनों किस पर नदी बे बने हुए पारवती नदी अशूग नगर जो नाम है वो अशूग समराट अशूग से आया है 24 जेन तीर्थांकर का मंदिर है कहाँ पे तरीकाल में तो यह आप देख सकते हो यह रहा आपका त्रीकाल मंदिर जहां पर तीरतांकर सारे बैठे हुए है कराला माता का मंदिर बहुत ज्यादा फेमस है लब और कुश की जनम के लिए और यहां पर एक मीला रखता है लंग पच्पी के दिन जहां पर लाई डान्स परफॉर्म किया जाता है बेदनी जो सराय है उसकी औरतों के द्वारा उसके आलाबाद लगोणी जैन एरिया है सहयोब संपरदाय चंडाल मठ है और चंदेरी बाधल परेस और कुशाक परेस तो यह रहा से ऍाथ कूशाक परिस का फोट्व शुकनगर में ही है आनंद पुराश्रम या साहिव जो गुरु द्वारा है वो वहाँ पर है करा रहा है माता का मंदिर तो यहां पर लबकुष का जैनम हुआ था प्लीज डू रूमेंबर दिस फेक्ट इस वेरी बेरी इंपोर्टेंट उसके अलावा चंदेरी बादल पहले इसका फोटो यह रहा और यह सही हो संपरदाय चंडाल मठ अब बात करते हैं आखरी डिस्टिक जो ग्वालियर का आखरी डिस्टिक है चलिए आप लोग इसको इंटरस्टिंग बनाते हैं अगर आप में से कोई भी विवर इन किसी भी डिस्टिक से बलॉंग करता है तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बताना कि आप इस डिस् लावा इसके अगर latitude और longitude की बात की जाए तो देखिए इसका जो latitude है latitude आपका जा रहा है इसका 25.7 नॉर्थ और उसके बाद longitude जो इसका है वो है आपका 78.25 तो 75.7 नॉर्थ 78.25 East Latitude and Longitude याद होगे Populations are not that much important अगर tourist spot की बात की जाए तो यहाँ पे एक पीता उबरा पीट है गुजारा गुजारा एक inscription बाली जगा है मतलब जहाँ पे अशोक अशोक ने अपने कुछ pillar inscriptions बरवाये थे तो चार जगों पे MP में देखी जाते हैं तो गुजारा में भी एक इंस्क्रिप्शन से है उसके लाबा बाटेनिकल गार्डन सोनागरी के टेंपल जो जैन बंदिर है वहाँ पे जैन का एक तीर दिस्तर है बदोनी टेंपल उनाव वालाजी स्थन टेंपल फिर है स्योडा स्योडा फिर उसके लाबा पंचव कवी की टॉरिया गोविंद पैलेस उसके लाबा बांडेर एंड उन्नु की टॉरिया राजगर पैलेस एंड म्यूजियम तो यह सारी यहाँ पे टूरिस प्रेसेस है चलिए यह करके और इसके बारे में देखते है अगर हम इंशिन टाइम में बात करें अपने पुराने टाइम की बात करें तो महावारत यह सबसी ततिया जो है एक इंशिन टाउन है मतलब महावारत एरा में भी इसका बर्णन कहीना नहीं पे मिलता है तो जो दतिया है वो महावारत के टाइम से एक्जिस्ट करता है ये टाउन ठीक है तो महावारत में इसको इसका वर्णन मिलता है दतिया का पॉपुलेशन एरिया डेंसिटी सेक्स रेशियो लिट्रेसी इस नॉट एट इंपोर्टन ब्लोक और तैसील की बात करें तो यहां पर in all चार ब्लोक या चार तैसील एक तहील है दुसरी निवाडी ठीक है तो चलिए इसके यहां पर आप मैप में थोड़ा सा ध्यान से देख लो कि ग्वालियर है उपर उपर यह भिंड रहा यह स्योड़ा रहा यह इंदरगर्ण यह भांडेर और यह दतिया ठीक है किलियर है यह आपको आगे चलते हैं अब दतिया के बारे में कुछ और इंफर्मिशन देखते हैं with the help of यह जो इनकी डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट पर अवेलबल था इसका जो MP होता है वही दतिया का भी MP होता है उसके अलावा Assembly Constituency की बात करें MLA की सीट्स की बात करें तो तीन MLA होते हैं एक संवडा का एक बाइंडर का और एक दतिया का जो बाइंडर का MLA होता है वो SC Reserve Constituency का Candidate होता है उसके अलावा अगर यहाँ पर हम Language देखें तो यहाँ पर खड़ी बोली बुदेली बोली जाती है भारिया बोली जाती है द्रविदियन और हिंदी बोली जाती है क्या क्या बोली जाती है खड़ी बोली उसके अलावा भारिया द्रविदियन और हिंदी यह चार Languages बोली जाती है लेटीटूड ओ लोगीटूड 25.7 और 78.5 यह लेटीटूड ओ लोगीटूड है अगर हम यहां में ट्रेवल डेस्टिनेशन की बात करते हैं पीतांबरापीद सोनागिर का टेंपल उनाव वाला जी सन टेंपल बीर सिंग्तियों का महल जिसको सत्खंड के नाम से भी राजगण पैलेस एंड व्यूजियम गुजारा इंस्क्रिप्शन पॉटेनिकल गाडन पंचकोभी की टौरिया उन्नु की टौरिया अबद बिहारी टेंपल सिवगिर टेंपल बिजयरागव टेंपल गोविंद टेंपल एंड बिहारी जी टेंपल अब हम यहां पर थोड़ा इसा मैप देख लेते हैं सुधेट हमें और ज्यादा फ्यार आइडिया लग जाए तो यह देखी नेशनल आईवे 44 निकलना है इस्टेट हाइब यह रहा 19 और इस्टेट हाइब यह 45 नदियों कि अगर हम लोग यहां पर बात करें तो यह यहां यह देख रहा है मैप में यह उपर से तो जा रही है आपकी सिंदर नदी ठीक है तो यह एक तो वही आपकी सिंदर नदी और यह जो नदी है वो किलियर नहीं दिख रही है यहां पे तो इसको बाद में देखेंगे कभी Is that clear? तो बस that is it from दतिया डिस्ट्रिक्ट आगे चलते हैं अब बात करते हैं दतिया डिस्ट्रिक्ट के बारे में कुछ और with the help of mind map तो mind map में हमें क्या कर देखने को मिलता है दतिया का पुराना नाम है दिलीप नगर बहुत important fact है दिलीप नगर जो है दतिया का पुराना नाम है So please do remember this दिलीप नगर इंशेंट टाइम में महावारत एरा में भी दतिया का वर्णन मिलता है यानि इसका mention है कहीं न कहीं पे पाई जाते हैं एक जैसे की दुआ मती माई और दूसरा पीतामरा माई यह दोनों की दोनों एक ही जगह पर पाई जाती है इसको सकती पीट के नम से भी जानते है पीतामरा पीट को उसके अलावा रतंगर की माता सोना गिल जो की जैन religion से associated है जैन का एक धरम इस्तल है उसके भांडर में इसके उपर तो कॉशन भी आ चुका है तो याद रखना भांडर में गैस बेस्ट इलेक्रिसिटी पावर प्लांट है उसके अलावा कुंदो सिंग ब्यूजिक कॉलेज है कुंदियो सिंग ब्यूजिक कॉलेज बोटैनिकल गाडन है दतिया भांडरूट पे उस इसके अलावा दतिया को स्मॉल ब्रिंदावन के नाम से भी जाते क्योंकि दतिया में बहुत सारे टैंपल्स हैं यहां पर और भी कुछ अच्छे-च्छे मंदर जैसे कि बगुलामाती का देवी का मंदर इमावती देवी का मंदर महावारा टाइम पीरिड का शिव्ड मंद इन मीर ुसके अलावा यहां पर जो फोर्ट है फोर्ट के लिखा हुप है JUSTICE मतलब नियाए-मुकुट का हीरा है तो क्या करते है just is our beep, diamonds of crown justice are the diamonds of crown जो भी है अशो की time के inscriptions यहाँ पर देखने को मिलते हैं found in गुर्जरा on this inscription और इसी inscription पर समराट अशो का नाम भी लिखा हुआ है जो गुर्जर इस inscriptions है बहाँ पर समराट अशो का भी नाम लिखा हुआ है तो यह भी बहुत important बात है इसके उपर question आता रहता है so this is the important information about the district एक बार फिर से देख लेते हैं महावारत, टैंकाया, दिलीप नगर फिर बीर सिंग, बुंदेला और साथ फ्लोर सत्कंड पैलेस, स्मॉल ब्रंदाबन पगलामती, इमापती, महावारत टैंपीरेट का शिव मंदिर उसके अलाबा ये लिखा हुआ है नयमकुट का हीरा है, अशोक का inscription जहाँ पर अशोक का नाम लिखा हुआ है फिर gas-based electricity power plant, स्योडा में जो waterfall है, वो सिंदू नदी के उपर है सोनागिर, जैन टेंपल रतनगर माता टेंपल, पीतांबरा पीत, सो I hope now these facts are very much clear, अब यही सारे fact को हम देखते हैं, list view में और picture की मदब से याद करने की कुशिश करते हैं तो दिलीप नगर, भीर सिंग बंदेला 17th century, साथ फिलोर का जिसका नाम है सत्खंड गुर्जर inscription पर अशोक का नाम लिखा हुआ है जो की दतिया में है पीतांबरा पीट या शक्ति पीट रतंगर माताकार्ट मंदिर उसके अलाबा जैन फिलिग्रिमेज का सोनागिर मंदिर ठीक है, तो यह आपके सोनागिर का ही फोटो है और यह रहाब का बीर सिंग मंदेला बीर सिंग मंदेला का जो पैलेस था या सत्खंड पैलेस तो यह रहाब का सत्खंड पैलेस उसके अलाबा पुंडियो सिंग ब्यूजिक कॉलेज इस्मॉल विरंदावन बगुला मती देवी और इमाबती देवी टेंपल महाबारा टाइम का शिर्मंदिर उसके अलाबा न्याय मुकुट का हीरा है यह यहां के फूड पे लिखा हुआ है वाटनिकल गार्डन स्योड़ा वाटरफॉल और सिंधू नदी तो आप यह देख सकते हो गैस बेस इलेक्रिसिटी पावर प्लान जो की महंडर में है उसके अलाबा जैसा कि मैंने बताया अशोक इंस्क्रिप्शन यहाँ पे देखने को मिलते हैं जो की फाउंड इन गुर्जर गुर्जरा है जो इंस्क्रिप्शन से बहाँ पे उसके अलाबा बीट सिंध गुंदिला ने अगर ऐसा है तो प्लीज इसको लाइक और सब्सक्रिप करना ना बूले उसके अलाबा इसको शेयर करें अपने दोस्तों और फ्रेंड और फैमिली के साथ तो भी इस लेक्शर से फाइदा उठा सके अगर आपको कोई पर क्वेरी या डाउट आता है तो आप मुझे इस हीमिल आइडिया है इस मुबाइल नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं उसके अलाबा दोस्तों अगर अभी भी आपको प्राइवेट वीडियो या वक्टेस पेपर या लेक्शर के पीडियो वगएरा एक्सेस करने में कोई शूर रहा है तो आप मुझे इस नमर पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं एंग अट लास थैंकियो मेरी बच पर वाचिव वीडियो सब्सक्राइव विच वाल विश्वर वीश्या एक्शाइम अब आम विलिए इन नेस्ट लेक्टर में तिल देन बाई बाई और थेंक यू थास्पिर निया